नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study with Aim में। तो देखिए, आज आप सभी के लिए एक न्यूज़ लेकर आया हूँ, खासकर उन लोगों के लिए जिन लोगों ने 2020 में उत्तराखंड बोर्ड की परीक्षाएँ दी हैं और उनकी कुछ परीक्षाएँ रह गई हैं, यानी कि टेंथ और ट्वेल्थ वालों के लिए खासकर न्यूज़ आने वाली है। तो देखिए, इस न्यूज़ में लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे बात कर लेते हैं। उत्तराखंड बोर्ड एक जून से जांची जाएंगी कापियाँ, बची परीक्षाएं अगले माह में कराई जाएंगी। जैसे कि मैंने पिछली वीडियोस पे भी लाया था कि आपकी जो परीक्षाएं हैं वो एक से पंद्रह जून तक के लिए प्रस्तावित कि जून में हो सकती हैं करके। तो देखिए, ये जून में ही आपके पेपर होंगे, तो जो भी आपकी परीक्षा बची है, सुनने में यह है कि मैथ की भी परीक्षाएं बची हुई हैं और आपकी फिजिक्स होगी, साइंस की परीक्षाएँ बची हुई हैं। तो आप इन परीक्षाओं की तैयारी पर जुड़ जाइएगा, क्योंकि जून महीने में ही आपकी परीक्षाएं होने वाली हैं और जून के जस्ट जुलाई में ही आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक जून से कॉपियाँ जांची जाएंगी, उसका कुछ कॉपियाँ बच जाएंगी जो आपके पेपर होंगे, उसी के बाद जस्ट उसका भी काम पूरा हो जाएगा। यहाँ पे लिखा है देखिए आपका, उत्तराखंड हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट बोर्ड परीक्षाओं की कापियों को जांचने का काम एक जून से प्रस्तावित है। वहीं शेष बची परीक्षाएं अगले महीने तीसरे या अंतिम सप्ताह में हो सकती हैं। ठीक है, यानी कि आपकी जो परीक्षाएं हैं वो 20 जून के बाद ही होंगी, यानी कि ठीक है ना, 20 जून की, यानी कि काफ़ी अच्छा टाइम है। 20 जून से पहले भी हो सकती है, लगभग 15 जून से आपकी स्टार्ट हो सकती हैं परीक्षाएँ। तो आप अपनी तैयारी तैयारी पे बिल्कुल लग जाइएगा। और यहाँ पे लिखा है कि मंगलवार को शिक्षा सचिव आर मीनाक्षी सुंदरम ने उत्तराखंड बोर्ड परीक्षाओं और कापियों को जांचने की तैयारी के संबंध में समस्त जिलाधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बात की। उन्होंने जिलाधिकारियों से कहा कि बोर्ड की शेष परीक्षाएं कराई जानी हैं, इसके अलावा कापियों को जांचने का काम भी शुरू किया जाना है। कई जिलों में स्कूलों को क्वारंटीन सेंटर बनाया गया है। जिलाधिकारियों ने बताया कि परीक्षा को लेकर 10 से 15 दिन पहले बता दिया जाए ताकि स्कूल में क्वारंटीन का समय पूरा हो चुका है और उन्हें दोबारा से क्वारंटीन सेंटर ना बनाया जाए। ठीक है, यानी कि आपको पता ही होगी, प्रवासियों प्रवासी आ रहे हैं अभी भी उत्तराखंड में, तो उनके लिए, उनकी सुविधा के लिए उत्तराखंड सरकार ने क्या किया है कि देखिए, स्कूल, जितने भी स्कूल सेंटर हैं वहाँ पे क्वारंटीन सेंटर बनाया गया है, जो गाँव में सेंटर्स हैं। तो देखिए 10 से 15 दिन पहले बताया जाए, यानी कि आपकी जो डेट शीट है वो लगभग इस महीने यानी कि मई लास्ट तक आपकी जो एग्जामिनेशन डेट है वो डिक्लेयर हो सकती है। जैसे डिक्लेयर होगी मैं अपने यूट्यूब चैनल पे के माध्यम से आप सभी लोगों को बता दूंगा। तो आपसे निवेदन है मेरा कि आप सभी लोग मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि ये सब आप ही के लिए है। और देखिए इससे फ़ायदा ये होगा कि देखिए आपका इसमें अगर ये 10-15 दिन पहले ही आपको बता देंगे कि आपका पेपर कब से स्टार्ट है, डिक्लेयर कर देंगे डेट को, तो आप उस अपनी पढ़ाई पे जुड़ जाइएगा। ठीक है, वैसे भी आ, मैंने आपको बता दिया है कि आपके जो एग्जामिनेशंस हैं वो जून के सेकेंड वीक या थर्ड वीक में आपके ये होने ही है। तो 20 तारीख के बाद अपना कन्फर्म लेके समझिए आपका जो 20 तारीख के बाद है वो आपके पेपर्स हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है पंद्रह जून तक क्वारंटीन सेंटर को शिफ्ट करने के भी निर्देश दिए गए हैं। शिक्षा सचिव आर मीनाक्षी सुंदरम ने समस्त जिलाधिकारियों को परीक्षा केंद्र में बनाए गए क्वारंटीन सेंटरों को 15 जून तक शिफ्ट करने के निर्देश दिए गए हैं।
शिक्षा सचिव आर मीनाक्षी सुंदरम ने कहा कि उत्तराखंड बोर्ड की हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की शेष रहेगी परीक्षाओं को कराए जाने के लिए मंगलवार को समस्त जिलाधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से चर्चा की गई। इस दौरान जिलाधिकारी को निर्देश दिया गया है कि जिन परीक्षा केंद्रों को क्वारंटीन सेंटर बनाया गया है 15 जून तक उन्हें भी शिफ्ट कर दिया जाए ताकि परीक्षा केंद्र परीक्षाएँ कराई जाए, यानी परीक्षा केंद्रों में क्या कराया जाए, आपकी परीक्षाएँ कराई जाएँ। उन्होंने कहा है कि प्रदेश में इस तरह के साढ़े तीन सौ यानी तीन सौ पचास परीक्षा केंद्र हैं जिनमें वर्तमान में प्रवासियों को रखा गया है। परीक्षा की तिथि ए के बारे में उन्होंने कहा है कि मामला केवल शिक्षा विभाग का नहीं है, स्वास्थ्य और आपदा विभाग से भी इसमें जुड़े गए हैं। यानी कि यहाँ पे कहने का इनका एक ही उद्देश्य है कि आपकी जो बोर्ड की परीक्षाएँ हैं, ठीक है ना, आपका सिलेबस लेट ना हो, उसके लिए आपका देखिए एक जून से आपकी कॉपियाँ जांची जा रही है जो आपने पहले पेपर दे चुके हैं, और बाकी जो पेपर रह चुके हैं उनके लिए देखिए आपका जून पंद्रह जून के बाद, ठीक है, पंद्रह जून के बाद आपके पेपर कराए जाएंगे, ठीक है। तो आप अपनी तैयारी पे बिल्कुल लग जाइए, क्योंकि तैयारी पे उनको लगना बहुत इंपॉर्टेंट है जिन्होंने अपना लक्ष्य रखा है उत्तराखंड टॉप करने का, तो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए अच्छे मार्क्स लाना बहुत ज़रूरी है और वैसे और अच्छी नॉलेज रखना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि आप अगर पढ़ेंगे तो ही आपके अच्छे मार्क्स लेके आएंगे। और बहुत सारे लोग सोचते हैं कि हमारे अच्छी परसेंटेज बढ़े, तो ये उन लोगों के लिए बहुत अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटीज़ है। काफ़ी टाइम मिल चुका है, जो भी पेपर अभी पता चला है कि मैथ का भी पेपर बचा हुआ है आपका, तो मैथ के पेपर में भी बहुत सारे लोगों को उसमें टाइम कम मिलता है और उसकी रिवीजन अच्छी नहीं हो पाती, तो अब रिवीजन करने का बहुत अच्छा टाइम आ चुका है। आप चाहें तो अभी भी अपना बेस्ट स्कोर कर सकते हैं और अच्छी परसेंटेज को आप इंक्रीज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, यह तो थी एक मेरी छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी लोगों के लिए। उम्मीद करता हूँ सभी लोगों को मेरी यह इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। अगर आप सभी लोगों को मेरी यह इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें अपने दोस्तों के साथ। और आगे की अपडेट जानने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को जरूर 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 सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, आगामी जितनी भी परीक्षाएं होने वाली हैं, आपकी बोर्ड परीक्षाएं बची हुई हैं आप सभी लोगों की, तो उन सभी लोगों के लिए Study with Aim की ओर से विश you all the best. धन्यवाद।